हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का शानदार सेशन, जिसमें हम लोग जानने वाले हैं कि हम अपने immunity power को कैसे डेवलप कर सकते हैं। जी बिल्कुल, आज की सबसे बड़ी समस्या है कि हम अपने immunity power को कैसे डेवलप करें, उसको कैसे स्टेबल बना के रखें। आपको पता है कि आज पूरी दुनिया वर्ल्ड पैंडमिक कोविड नाइन्टीन से सर्वाइव कर रही है और इसमें बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आपका इम्यूनिटी सिस्टम अच्छा रहे। तो आप कैसे अपनी इम्यूनिटी को डेवलप करेंगे, कैसे आपका इम्यूनिटी अच्छा रहे, इसके लिए तो बहुत सारे नुस्खे होते ही हैं, घरेलू नुस्खे तो बहुत सारे हैं, जैसे गर्म पानी पीना, काढ़ा बना के पीना। पर कुछ लोगों में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, जल्दी वो बीमारी की चपेट में आ जाते हैं, जल्दी उनको कोई भी मतलब आसपास का सराउंडिंग प्रभावित कर देता है। तो आज मैं आपको ऐसे हर्बल प्रोडक्ट्स के बारे में बताऊंगा, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कंसनट्रेटेड प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा, जो आपको इम्यूनिटी ग्रोथ तो करेगा ही, प्लस आपको एक एक्स्ट्रा एनर्जी देगा, शरीर में एक अलग तरह का अनुभव फीलिंग होगा आपको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का शानदार सेशन। इससे पहले एक रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि रेगुलर अपडेट आपको मिलते रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए क्या है, जी बिल्कुल, इस दौर में आपको सर्वाइव करने के लिए सबसे पहला प्रोडक्ट जो मैं आपको बता रहा हूँ वो है न्यूट्रीलाइट का ही एक प्रोडक्ट है जिसका नाम है प्रोटीन। जी बिल्कुल, न्यूट्रीलाइट का प्रोटीन एक शानदार प्रोडक्ट है। यह हमारे शरीर में प्रोटीन की कमी को दूर करता है। अगर आपके शरीर में प्रोटीन की कमी है तो आप न्यूट्रीलाइट ले सकते हैं। प्रोटीन की कमी से क्या-क्या होते हैं, जैसे मान लीजिए आपके शरीर में खून का बनना कम हो जाता है, कमजोरी लगती है, शरीर के चक्कर आते हैं, बहुत तरह के प्रॉब्लम्स होते हैं। तो एमवे इस प्रोटीन को प्रोवाइड करती है। जी बिल्कुल, और एमवे का प्रोडक्ट यह भी फ़ायदा देता है कि शरीर को मजबूत और ताकतवर बनाता है। और एमवे के साथ एक बहुत बड़ा टैग लग जाता है न्यूट्रीलाइट का, तो ट्रस्ट बिल्डअप होने का कोई सवाल ही नहीं होता। तो बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है और एमवे के प्रोडक्ट में फैट को कम करने में भी हेल्प करते हैं और साथ ही शरीर में मेटाबॉलिज्म का भी ग्रोथ करता है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और आगे देखिए क्या है, इससे हम क्या निष्कर्ष ले सकते हैं कि जी बिल्कुल प्रोटीन बहुत सेफ है, आहार के साथ लिया जा सकता है और एमवे प्रोटीन पाउडर जो है शाकाहारी मांसाहारी दोनों तरह के लोग ले सकते हैं। यह बॉडी में ब्लड बनाने में मदद करता है, जैसे कि मैंने आपको कहा। साथ ही यह एमिनो एसिड को बनाने में भी मदद करता है, इसलिए यह कहा जाता है कि एमवे का प्रोटीन पाउडर शरीर में काफ़ी लाभदायक है। तो प्रोटीन लेना मत भूलिए। अगर आपको कमजोरी है, आपको लगता है कि आप जल्दी सराउंडिंग के जितने सारे मान लीजिए जो बैक्टीरियाज है वगैरह वगैरह है उनकी चपेट में जल्दी आ जाते हैं, या फिर आपको जल्दी आपका जुकाम सर्दी वगैरह जल्दी हो जाता है, तो एमवे आपको प्रतिरोध क्षमता प्रदान करेगी, हाई इम्यूनिटी डेवलप में हेल्प करता है। तो चलिए देखते हैं दूसरा प्रोडक्ट क्या है। जी बिल्कुल, डेली बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है, बहुत ही शानदार और लाजवाब प्रोडक्ट है। इस प्रोडक्ट का यूज़ करके आप काफ़ी मज़ा ले सकते हैं। जी बिल्कुल, इसका नाम ही है डेली, इसको डेली आप यूज़ कीजिए और आराम से यूज़ कर सकते हैं। क्या है खास देखिए, जी बिल्कुल, न्यूट्रीलाइट डेली एक मल्टीविटामिन और मल्टी मिनरल टैबलेट है, ठीक है। और इसमें तेरह आवश्यक विटामिन होते हैं। जी बिल्कुल, तेरह आवश्यक विटामिन पाए जाते हैं इसमें, और साथ में ग्यारह खनिजों के साथ विशेष रूप से तैयार किए गए एसरोला चेरी, अजमोद, पालक, वाटर क्रैक्स और अल्फा अल्फा। जी बिल्कुल, अल्फा अल्फा बहुत ही शानदार चीज़ है, और गाजर जैसे विशेष तत्व पाए जाते हैं, और हाई कंसंट्रेटेड करके इसको एक टैबलेट बनाया जाता है, तो काफ़ी फ़ायदेमंद है। अगर आप अगर डेली लेते हैं तो ऑटोमेटिक आपका इम्यून सिस्टम डेवलप होता है। तो चलिए आगे देखते हैं। जी बिल्कुल, एक टैबलेट में कितने सारे पोषक तत्व रहते हैं इसके बारे में आपको यहाँ पे डिटेल्स में बता दिया गया है। आप इस फिगर को जूम करके देख सकते हो, या फिर चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट लेके आप देख सकते हो। बहुत ही शानदार तरीके से बताया गया है कि एक टैबलेट में क्या-क्या पोषक तत्व, मल्टीविटामिन, मिनरल्स उपस्थित होते हैं। चलिए आगे देखते हैं। जी बिल्कुल, यह दवा चुनिंदा परिधीय एच वन रिसेप्टर्स को रोकती है। जी बिल्कुल, और इससे शरीर में हिस्टामिन का लेवल कम होता है। यह विशेष रूप से पेट और आंत, ब्लड वेसल्स और फेफड़ों में जाने वाले वायु मार्ग के कारण होने वाली एलर्जी को कम करता है। जी बिल्कुल, एलर्जी अगर जिसको एलर्जी का प्रॉब्लम है, जिन लोगों को जल्दी एलर्जी की चपेट में आ जाते हैं, उन लोगों के लिए ये रामबाण का दवा है। तो चलिए आगे देखते हैं, और भी इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन ले लेते हैं, क्या कोई गर्भवती महिला इस दवा को यूज़ कर सकती है? तो हम किसी भी गर्भवती महिलाओं को इस दवा के सेवन का मतलब सुझाव नहीं देते हैं, क्योंकि यह दवा जो है भ्रूण के विकास को प्रभावित कर सकती है, इसलिए गर्भवती महिलाएं ना लें और अदरवाइज कोई भी इस दवा को ले सकते हैं। चलिए आगे देखिए। देखिए एमवे का एक और शानदार प्रोडक्ट है जिसका नाम है सालमोन ओमेगा थ्री। जी बिल्कुल, सालमोन ओमेगा थ्री का नाम आपने सुना होगा, बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है और इजीली अवेलेबल है। आप एमवे के वेबसाइट में जाके हो या फिर किसी भी एमवे डायरेक्ट सेलर से हो या फिर खुद किसी वेबसाइट से जाके परचेस कर सकते हैं। बहुत ही ईजी आपको ये दवा मिल जाएगी और बहुत ही शानदार दवा है। इस दवा के फ़ायदे बहुत सारे हैं, इसके फ़ायदे डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं। तो चलिए आगे एक सवाल लेते हैं कि उपयोगकर्ता इस कौन से हो सकते हैं, इसके कौन कौन इसको उपयोग कर सकते हैं। तो जी बिल्कुल, शाकाहारी हो या मांसाहारी हो, हर तरह के लोग इसको उपयोग कर सकते हैं। स्पेशली शाकाहारी लोग जो मछली नहीं खाते हैं, मांस नहीं खाते हैं, उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है ये दवा, क्योंकि उन सारे पोषक तत्वों की कमी को ये दूर कर देता है जो मछली, मांस आदि से आते हैं। अच्छा, जंक डाइट लेने वाले जैसे कि होते हैं ऑफिस एक्टिविस्ट जो होते हैं वो भी ले सकते हैं, ताकि जंक डाइट जो सारे डाइट होते हैं उसको एडजस्ट करता है, आपकी पाचन क्रिया को ये बढ़ा देता है, ठीक है, और पाचन शक्ति को मजबूत बनाता है। तो अधेड़ उम्र के लोग भी ले सकते हैं, बूढ़े भी ले सकते हैं, ठीक है। और उपयोग संबंधी एक सुझाव तो इतना है कि प्रतिदिन भोजन के साथ एक से तीन स्पॉट जेल का सेवन कर सकते हैं। बिल्कुल, आगे देखिए। जी बिल्कुल, एमवे का प्रोटीन की तरह और एक शानदार प्रोडक्ट है जिसका नाम है फाइबर। ये फाइबर क्या है, इसका यूज़ कैसे करते हैं और इसमें क्या-क्या फ़ायदे हैं, चलिए जानते हैं इसका डिटेल्स। चलिए बिल्कुल देखिए, फाइबर जो होता है वो हमारे शरीर का आहार का महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। यह सामान्यतः पाचन जो कि हेल्दी रोज में हो क्रिया में सहायता करता है। जी बिल्कुल, हमारे डाइजेस्टिंग सिस्टम में ये काफ़ी हेल्प करता है फाइबर। और एक औसत भारतीय भोजन में लगभग छः से आठ दशमलव पाँच ग्राम क्रूड फाइबर होना चाहिए, लेकिन पश्चिमी प्रभाव और शाकाहारी की वजह से आत्मिक रिफाइंड फूड लेने का चलन बढ़ गया है, जिसकी वजह से फाइबर की पर्याप्त मात्रा नहीं मिल पाती है। परंतु आप अगर एमवे या न्यूट्रीलाइट का फाइबर लेते हैं तो ये आवश्यक ज़रूरतों को पूरा करता है और फाइबर की जितनी मात्रा आपकी बॉडी नीड करती है उसको एकदम लेवल में ले जाता है। तो बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है और किसी भी आहार के साथ इसको ले सकते हैं या फिर दूध के साथ या पानी के साथ फाइबर का सेवन कर सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या-क्या फ़ायदे हैं। जी बिल्कुल, इसमें इंपॉर्टेंट तत्व दिए हुए हैं। देखिए, जैसे रेसिस्टेंट माल्टोडेक्सट्रिन और जो पार्शियली हाइड्रोलाइज्ड ग्वार गम जो है और इंसुलिन है, इसके मेन तत्व हैं। और ये सारे शरीर में क्या करता है, इम्यूनिटी को तो डेवलप करता ही है, साथ साथ में आपका जो शुगर लेवल है इसको भी एडजस्ट करता है। जी बिल्कुल, आपको पता होगा इंसुलिन शुगर लेवल एडजस्ट करने का बहुत ही बड़ा एक हमारे शरीर में हार्मोन होता है और ये फाइबर उस हार्मोन को एक्टिव करता है। तो विशेषताएं क्या हैं, फ़ायदा क्या है? जी बिल्कुल, प्रतिदिन अगर आप सैंतीस ग्राम और इसके आसपास फाइबर का सेवन करते हैं तो ये आपको फ़ायदा दे सकता है और पानी में आसानी से घुल सकता है। और एक सादा मतलब तरह का प्रोटीन होता है जिसको आप पानी में घोल सकते हैं और आसानी से दूध या पानी के साथ सेवन कर सकते हैं। बाकी डिस्क्रिप्शन दिया हुआ, आप आसानी से इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं। बिल्कुल आज का लास्ट प्रोडक्ट जिसके बारे में मैं बताने वाला हूँ कि आप अपने बच्चों का इम्यूनिटी कैसे डेवलप कर सकते हैं। ये तो हो गई बड़ों की बात, जैसे कि हम लोग फाइबर लेते हैं, प्रोटीन लेते हैं, डेली लेते हैं। अब बच्चों की इम्यूनिटी प्रोडक्ट को हम लेवल को कैसे बढ़ा सकते हैं, उसके लिए कौन सा प्रोडक्ट हम सजेस्ट करें? तो जी बिल्कुल, ये है किड्स कैल्शियम मैग्नीशियम। बच्चों की इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब ये कारगर साबित हुआ है। और आप देख सकते हैं यूनिसेफ की एक रिपोर्ट बताती है कि पूरी दुनिया में सही विकास से ना होने वाले 48% बच्चे भारत में और हमारा देश नंबर वन है। जी बिल्कुल, आज जो भारत में सही तरह से मतलब उसका डेवलपमेंट ग्रोथ ना होने वाले बच्चों की संख्या 48% जा चुकी है। ये बिल्कुल यूनिसेफ का रिपोर्ट है और यूनिसेफ एक वर्ल्ड लेवल की संस्था है। तो सोच सकते हैं कि कितना ज़रूरत होता है हमारे देश में बच्चों का सर्वांगीण विकास करना, उसका मेंटल ग्रोथ होना चाहिए, उसका फिजिकल ग्रोथ होना चाहिए, तो हम कैसे करें? तो जी बिल्कुल, ये जो कैल्शियम मैग्नीशियम है इससे वो बच्चा आसानी से ग्रोथ कर सकता है। बाकी यह डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, आप आसानी से पढ़ सकते हैं। चलिए देख लेते हैं इसके क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो कैल्शियम और मैग्नीशियम के साथ मिलकर हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाता है। जी बिल्कुल, बच्चों की हड्डियां कमजोर होंगी तो बच्चे चलने फिरने खेलने कूदने में बहुत दिक्कतें होती हैं। तो ये क्या करता है, बच्चों के कैल्शियम को और उसके लेवल को बढ़ाता है, जिससे हड्डियां दांत ये सारी चीज़ें मजबूत होती है। और यह चूसने वाला प्रोडक्ट है, आसानी से बच्चे चूस के इसको खा सकते हैं चॉकलेट की तरह। बच्चों के लिए ये से चूसना सुविधाजनक और आसान होता है। इसमें कुदरती कोकोआ फ्लेवर रहता है और कोई कृत्रिम रंग फ्लेवर या प्रिजर्वेटिव नहीं है और अलग से कुछ भी नहीं, आर्टिफिशियल कुछ भी नहीं रहता है इसमें, जो भी है नेचुरल है, एकदम हार्मफुल नहीं है और शरीर के लिए, बच्चों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो अगर आप अपने बच्चों का इम्यूनिटी ग्रोथ करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि बच्चों का इम्यूनिटी लेवल बना रहे, तो ये प्रोडक्ट मैं सजेस्ट कर सकता हूँ कि ये प्रोडक्ट अच्छा है और कंपनी सजेस्ट करती है। चलिए आगे देखते हैं क्या है इंपॉर्टेंट। जी बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, इसको कैसे लें, इसको उपयोग कैसे कर सकते हैं। तो पाँच वर्ष से अधिक जो बच्चे होते हैं वो इसको मेनली यूज़ करना चाहिए। और कैसे ले, एक गोली प्रतिदिन ले सकते हैं। बेहतर होगा कि अगर आप बच्चों को भोजन के साथ खिलाएं, एक गोली लिया भोजन के साथ मिक्स करके बच्चों को खिला दिया, बहुत ही फायदेमंद होगा। क्विक काम करेगा, इम्यूनिटी को क्योंकि उसका डेवलप करेगा और बच्चा का जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी लेवल उसका धीरे धीरे बढ़ता चला जाएगा। तो एक सलाह ज़रूर है कि वयस्क खुद ही बच्चों को ये गोली खिलाएं, बच्चों को ये गोली उसकी उनके हाथ में ना दे, आप खुद खिलाएं तो ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा ताकि सेफ रहे। तो ये थे आज के स्पेशल प्रोडक्ट के बारे में जानकारी, जिसके थ्रू हम लोग कह सकते हैं कि कैसे हम लोग अपना इम्यूनिटी सिस्टम डेवलप कर सकते हैं। आगे मैं और भी कुछ प्रोडक्ट है जिनका रिव्यू बताऊंगा आगे के आने वाले वीडियोस में। तो आज के वीडियो में इतना ही रहने दीजिए, आगे फिर मिलेंगे स्पेशल वीडियो के साथ जिसमें एमवे के प्रोडक्ट के बारे में आपको स्पेशली बताऊंगा और बताऊंगा न्यूट्रीलाइट कौन-कौन से स्पेशल प्रोडक्ट प्रोवाइड करती है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर कीजिएगा। जितना आप शेयर कीजिएगा प्रोडक्ट का नॉलेज आपका बढ़ेगा, आप दूसरे को प्रोडक्ट का नॉलेज बढ़ा पाओगे। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।